चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ़ टू ब्रैकेट के अंदर टू एक्स प्लस का three is equal to ninety and seven y की पावर है minus one by two plus में टू वाई की power minus one by two is equal to में वाई की power one by two. X and y are positive number, what is the value of x का स्क्वायर प्लस में वाई का स्क्वायर। इसकी वैल्यू को सॉल्व करना है और बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। तो इसको मैं अगर अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास में क्या हो जाएगा, टू एक्स का स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स इजकल टू में कितना हो जाएगा आपका नाइन्टी। तो यहाँ लूँगा इसे मैं टू एक्स का स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का नाइन्टी इजकल टू में जीरो हो जाएगा। इसको अगर से मल्टीप्लाई करूँगा तो वन एट्टी आएगा मेरा मल्टीप्लाई करने पे, तो इसका फैक्टर तोड़ूंगा तो पंद्रह इंटू में बारह बारह, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा आपका टू एक्स का स्क्वायर स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का आपका फिफ्टीन एक्स माइनस का नाइन्टी इजकल टू में आपका ज़ीरो। यहाँ से अगर मैं x कॉमन निकालूँ, यहाँ से यहाँ से मैं टू और x कॉमन निकालूँ तो ये मेरे पास x माइनस का आपका छः आ जाएगा। यहाँ से अगर मैं पंद्रह कॉमन निकालूंगा तो ये x माइनस का मेरे पास में छः आ जाएगा, ये इजकल टू जीरो। तो ये टू एक्स प्लस का पंद्रह और x माइनस का सिक्स, ये मेरे पास दो वैल्यू आ रही है। तो x इजकल टू में सिक्स मेरा पॉजिटिव में आएगा, तो मैं यहाँ x की जो वैल्यू है वो सिक्स ही लूँगा, यानी कि x की वैल्यू मेरे पास में सिक्स आ गई है और इसकी जो वैल्यू आएगी टू एक्स इजकल टू में माइनस का फिफ्टीन और x equal to fifteen by में टू, तो ये मेरी नेगेटिव, इसको हम नहीं लेंगे। सेम अब इसी तरह जिस तरह से इसको सॉल्व किया इसी तरह से इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए ये सेवन की पावर में आपका y की पावर में वन बाई में टू, क्योंकि पावर नेगेटिव में पॉजिटिव करने के लिए अपोन में लाना पड़ेगा प्लस का, ये हो जाएगा आपका आपका टू अपोन में y की पावर में आपका one by two equal to में y की पावर में आपका वन बाई टू हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो नाइन और ये y की पावर में वन बाई में टू हो जाएगा इजकल टू में y की पावर में one by two. Cross multiply करके तो नाइन इजकल टू में y की वैल्यू आ जाएगी, यानी कि y की वैल्यू जो मिल गई वो मुझे नाइन मिल गई। अब मैं इसको इसके अंदर रख दूंगा और मेरा आंसर आ जाएगा छः का स्क्वायर छत्तीस, नाइन का स्क्वायर एटी वन, सेवन और ये आठ और तीन ग्यारह, यानी कि वन वन सेवन, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।